Alia Varun star movie Badrinath की दुल्हनिया बॉक्स ऑफिस पर अच्छी कमाई कर रही है। फिल्म में एक्ट्रेस श्वेता प्रसाद बासु ने भी काम किया है। उन्होंने फिल्म में उर्मिला का रोल प्ले किया है। श्वेता उन एक्ट्रेस में शुमार हैं जिनका नाम सेक्स स्कैंडल में आ चुका है। साल 2014 में हैदराबाद के बंजारा हिल्स में एक सेक्स स्कैंडल में श्वेता का नाम आया था। दो महीने तक रेस्क्यू होम में गुजारने के बाद वे घर लौटी थीं। हालांकि बाद में श्वेता को हैदराबाद सेशन कोर्ट ने इस मामले में क्लीन चिट दे दी थी। सेक्स रैकेट में फंसने के बाद करण जौहर की फिल्म से किया कमबैक। श्वेता ने मकड़ी, इकबाल, वह लाइफ हो तो ऐसी जैसी बॉलीवुड फिल्मों में काम किया है। इसके बाद उन्होंने साउथ एक्ट्रेस के तौर पर अपनी पहचान बनाई। सेक्स रैकेट में नाम आने के बाद से अब तक उनकी कोई भी फिल्म नहीं आई थी। हालांकि अप्रैल 2016 में श्वेता के पिता ने ये संकेत जरूर दिए थे कि वो जल्द ही करण जौहर की अपकमिंग फिल्म में नजर आ सकती हैं। वैसे बॉलीवुड Stars का सेक्स स्कैंडल, रेप और MMS जैसे मामलों में फंसना कोई नई बात नहीं है। इससे पहले भी कई सेलेब्स इस तरह के केसेज में फंस चुके हैं। शाइनी आहूजा 15 मई 1973 को देहरादून, उत्तराखंड में जन्मे शाइनी आहूजा पर साल 2009 में उनकी ही नौकरानी ने रेप का आरोप लगाया था। इसके बाद तो उनके करियर पर जैसे विराम लग गया। नौकरानी के मुताबिक जब शाइनी की पत्नी शहर में नहीं थी तब उन्होंने उसके साथ रेप किया। हालांकि शाइनी इस बात से लगातार इनकार करते रहे, लेकिन डीएनए टेस्ट से रेप की बात साबित हो गई। इसके बाद शाइनी करीब तीन महीने तक जेल में रहे। फिर उन्हें पचास हजार के निजी मुचलके पर रिहा कर दिया गया। मामले में मार्च 2011 में उन्हें सात साल की सजा भी सुनाई जा चुकी है, जिसके खिलाफ शाइनी ने हाईकोर्ट में अपील की है। मामला फिलहाल कोर्ट में है, नहीं हो सका अब तक सफल कमबैक। रेप का आरोप लगने के बाद शाइनी की एक फिल्म घोस्ट 2012 में रिलीज हुई, जो फ्लॉप रही। इसके बाद में साल 2015 में फिल्म वेलकम बैक में उन्होंने कैमियो किया। यह फिल्म हिट रही, लेकिन शाइनी को इसका कोई फायदा नहीं मिला। 2003 में किया था बॉलीवुड डेब्यू। शाइनी ने 2003 हजारों ख्वाहिशें ऐसी से बॉलीवुड में डेब्यू किया था, जिसके लिए उन्हें फिल्म फेयर का बेस्ट डेब्यू अवार्ड भी मिला था। इसके बाद उन्होंने गैंगस्टर 2006, वो लम्हे 2006, लाइफ इन अ मेट्रो 2007 और भूल भुलैया 2007 जैसी हिट फिल्मों में काम किया। 9 जनवरी 2014 को मुंबई में एक आईएएस बेस्ट के जीएम ओपी गुप्ता के घर छापेमारी के दौरान हाई प्रोफाइल सेक्स रैकेट का भांडाफोड़ हुआ था। चौंकाने वाली बात यह थी कि रैकेट कोई और नहीं बल्कि बॉलीवुड अभिनेत्री मिष्टी मुखर्जी चला रही थी। छापेमारी के दौरान पुलिस ने भारी मात्रा में ब्लू फिल्मों की सीडियां बरामद की थीं और मिष्टी मुखर्जी भी आपत्तिजनक स्थिति में गिरफ्तार की गई थी। वर्ष 2005 में बॉलीवुड के रियल लाइफ विलेन शक्ति कपूर असल जिंदगी में भी विलेन की तरह उभर कर सामने आए। दरअसल एक स्टिंग ऑपरेशन में शक्ति कपूर को फिल्मों में रोल दिलवाने के एवज में सेक्सुअली एडवांटेज लेने की कोशिश करते हुए कैमरे में कैद कर लिया गया था। इस मामले ने खूब सुर्खियां बटोरी थीं। बॉलीवुड के वर्सेटाइल एक्टर इरफान खान पर उनकी ही को स्टार ने सेक्सुअली हैरेस करने के आरोप लगाए थे। ममता पटेल नाम की इस अभिनेत्री ने अपने आरोपों में कहा कि पान सिंह तोमर की आउटडोर शूटिंग के दौरान इरफान ने उन्हें बॉलीवुड में काम दिलवाने के एवज में उनका शोषण किया। जैकी श्रॉफ यूं तो इंडस्ट्री के उन Stars में गिने जाते हैं जो कंट्रोवर्सी से दूर ही रहते हैं, लेकिन 80 के दशक में तब्बू की बहन फराह ने जैकी पर सेक्सुअली हैरेस करने का आरोप लगाकर चौंका दिया था। जैकी को इस मामले में बड़ी फजीहत झेलनी पड़ी थी।